दोस्तों कैसे हो? दोस्तों हम पढ़ रहे थे ट्वेल्थ क्लास की Chemistry का चैप्टर नंबर फाइव पृष्ठ रसायन surface chemistry. दोस्तों लास्ट क्लास में हमने उत्प्रेरक और उत्प्रेरक के प्रकार के बारे में पढ़ा था। हम पढ़ते हैं हम उत्प्रेरण के प्रकार। उत्प्रेरण के प्रकार, types of catalysis. उत्प्रेरण, ध्यान है आपको उत्प्रेरण क्या थी? उत्प्रेरण होती है उत्प्रेरक की क्रिया। तो उत्प्रेरण के प्रकार मैंने पिछली वीडियो में आपको उत्प्रेरक के प्रकार बताए थे। मैंने उत्प्रेरक आपको चार प्रकार के बताए थे। अब पढ़ रहे हैं अपन उत्प्रेरण के प्रकार। दोस्तों जो उत्प्रेरण होता है ये चार प्रकार का, सॉरी उत्प्रेरण दो प्रकार का होता है। कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का। जब कहूं तभी नोट करना। एक होता है समांगी उत्प्रेरण, ये मैं आपको पहले बता चुका हूं, आपके ध्यान हो तो। एक होता है समांगी उत्प्रेरण और दूसरा होता है विषमांगी उत्प्रेरण। तो दोस्तों उत्प्रेरण दो प्रकार का होता है, एक समांगी और एक विषमांगी। तो पहले दोस्तों हम पढ़ेंगे समांगी उत्प्रेरण के बारे में और उसके बाद हम पढ़ेंगे विषमांगी उत्प्रेरण के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले पढ़ते हैं नंबर एक डाल करके समांगी उत्प्रेरण। उत्प्रेरण होती है उत्प्रेरक की क्रिया। समांगी उत्प्रेरण के बारे में पढ़ते हैं दोस्तों। समांगी उत्प्रेरण में क्रियाकारक, उत्पाद और उत्प्रेरक तीनों की भौतिक अवस्था समान होती है। मतलब यह है तो उत्प्रेरण उत्प्रेरक की क्रिया है, तो उत्प्रेरक की वह क्रिया जिसमें क्रियाकारक, उत्पाद और उत्प्रेरक तीनों की भौतिक अवस्था एक समान हो, क्या कहलाती है? समांगी उत्प्रेरण। मतलब तीनों की भौतिक अवस्था एक जैसी होगी, या तो तीनों ठोस होंगे या तीनों द्रव होंगे या तीनों गैस होंगे। क्लियर? तो हम कह सकते हैं इस उत्प्रेरण में इस उत्प्रेरण में क्रियाकारक, उत्पाद व उत्प्रेरक व उत्प्रेरक तीनों की भौतिक अवस्था समान होती है। तीनों की भौतिक अवस्था समान होती है। क्लियर? अच्छा, मैं ऐसी अभिक्रियाओं के एग्जाम्पल देता हूं जो समांगी उत्प्रेरण की हैं, समझ गए? तो ऐसी अभिक्रियाओं के एग्जाम्पल देखिए। एग्जाम्पल नंबर एक, पहला एग्जाम्पल देता हूं मैथिल एसीटेट का जल अपघटन। ये समांगी उत्प्रेरण की अभिक्रिया है। मैथिल एसीटेट का जल अपघटन, सामने ध्यान दीजिए, ठीक है, ये समांगी उत्प्रेरण का उदाहरण है ये अभिक्रिया। देखो कैसे, आपको पता ही है मैथिल एसीटेट का फॉर्मूला ये होता है C H three C double one O O C H three, ये मैथिल एसीटेट है, क्लियर। और मैथिल एसीटेट का आप जल अपघटन कराओ, जल से क्रिया कराओ, यहां उत्प्रेरक है अम्ल H two S O four. ध्यान करो, ये अभिक्रिया मैंने स्वतः उत्प्रेरक के उदाहरण में भी दी थी। उत्पाद क्या बनेगा? C H three O H, methyl alcohol और एसिटिक अम्ल। उत्पाद बनेगा C H three C double one O O H, समझ गए होंगे। उत्पाद बनेगा एक तो methyl alcohol C H three O H और एक बनेगा C H three C double one O H acetic अम्ल, और संग में बनेगा C H three O H methyl alcohol. अब बात को समझो, ये अभिक्रिया समांगी उत्प्रेरण की है, कैसे पता चला? देखो जो मैथिल एसीटेट है ये लिक्विड होता है, बात कुछ नहीं कहें तो कमरे की ताप की कर रहे हैं, कमरे के ताप पर कुछ नहीं कहा तो ये अभिक्रिया कमरे के ताप पर मानी जाएगी कि कमरे के ताप पर चल रही है। मैथिल एसीटेट जो है वो लिक्विड होता है, जल आप जानते ही हो ये भी लिक्विड होता है, H two S O four आप जानते हो ये भी लिक्विड होता है, लिक्विड एल, सही है, कमरे के ताप पर चल रही है अभिक्रिया। एसिटिक अम्ल ये भी लिक्विड ही होता है और मैथिल एल्कोहल ये भी लिक्विड होता है, सब लिक्विड है। तो यहां पर आप देख सकते हो क्रियाकारक, उत्पाद और उत्प्रेरक तीनों की भौतिक अवस्था समान है, तीनों ही लिक्विड हैं। तो ये समांगी उत्प्रेरण का एक बहुत ही बढ़िया एग्जाम्पल है। पेपर में आए समांगी उत्प्रेरण क्या है उदाहरण से समझाइए, तो आपको समांगी उत्प्रेरण के बारे में लिखना है, लिख दोगे। फिर उदाहरण में ये अभिक्रियाएं आपको लिखनी है। एक एग्जाम्पल और देता हूं, ये भी शानदार है, शर्करा का जल अपघटन। शर्करा का जल अपघटन, शर्करा आप जानते होंगे, शर्करा बोलते हैं सुक्रोज को, चीनी को। शर्करा का फॉर्मूला सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, ये शर्करा है।
ठीक है, इसका जल अपघटन कराया, मतलब इसको पानी में डाल दिया एच टू ओ, तो ये अपघटित होकर के दो उत्पाद बनाती है, एक तो ग्लूकोज जिसका फॉर्मूला भी सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स होता है, और दूसरा उत्पाद फ्रक्टोज बनता है जिसका फॉर्मूला भी ये होता है सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स ही होता है। तो जब हम शर्करा का जल अपघटन कराते हैं तो उत्पाद बनता है ग्लूकोज और फ्रक्टोज। ठीक है, अच्छा, इस अभिक्रिया में अम्ल H two S O four ही उत्प्रेरक का काम करता है। नीचे लिख देता हूं, अम्ल H two S O four इस अभिक्रिया में उत्प्रेरक का काम करता है जो लिक्विड होता है। लड़का सोचता है कि यह समांगी उत्प्रेरण का उदाहरण नहीं है। मैंने क्यों? क्योंकि लड़का कहता है कि सुक्रोज है जो ठोस होती है, चीनी ठोस होती है। मैंने की गलत बात। इस समय सुक्रोज जो है वो जल में घुली हुई है, दिख रहा है ना एच टू ओ बगल में। अब सुक्रोज जल में घुली हुई है तो ये क्या बना रहा है यहाँ पर? जलीय विलयन, एक्वस सॉल्यूशन। सुक्रोज यहाँ जलीय विलयन बना रही है, हम यहाँ पर ए क्यू लिखेंगे, एक्वस सॉल्यूशन। अच्छा, ये दोनों बन रहे हैं ग्लूकोज और फ्रक्टोज, ये भी तो पानी में बन रहे हैं, पानी में बन रहे हैं तो ये भी जलीय विलयन बना रहे हैं ए क्यू, ये दोनों जलीय विलयन बना रहे हैं। बात को समझो, सुक्रोज का जलीय विलयन और बाद में बन रहा है ग्लूकोज और फ्रक्टोज का जलीय विलयन। और बताओ दोस्तों, विलयन की भौतिक अवस्था क्या होती है? आपको बताया था मैंने, विलयन की भौतिक अवस्था होती है जो विलायक की होती है। विलायक कौन है यहाँ पर? सब लिक्विड है, विलायक जल है। तो ये जो भौतिक अवस्था होंगी ये तीनों विलयन ही तो हैं, शर्करा का, फिर ग्लूकोज का, फ्रक्टोज का, तो इनकी भौतिक अवस्था भी लिक्विड मानी जाएगी। तो एक तरह से इसकी भौतिक अवस्था लिक्विड, इसकी भी लिक्विड, इसकी भी लिक्विड, क्योंकि विलयन की भौतिक अवस्था वह होती है जो विलायक की होती है, और ये भी लिक्विड एच टू ओ और H two S O four भी लिक्विड, तो सब लिक्विड है यहां पर। इसको ठोस मत मान लेना क्योंकि ये विलयन के रूप में है चीनी। तो यहां पर क्रियाकारक, उत्पाद और उत्प्रेरक तीनों ही लिक्विड हैं, तो ये भी समांगी उत्प्रेरण का उदाहरण है। शानदार एग्जाम्पल दोस्तों, जो ये मैंने समझाया है आपको समांगी उत्प्रेरण विद एग्जाम्पल, इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछा जा सकता है। समझ में आ गया होगा, ऐसा कोई कठिन चीज तो है नहीं। तो इसको एक काम करो, वीडियो को पॉज करके यहां तक दोस्तों इसे फटाफट नोट करो, फिर हम आगे बढ़ते हैं। हाँ तो दोस्तों ये आपने नोट कर लिया, अब आगे बढ़ते हैं हम। देखो इधर समांगी उत्प्रेरण के बारे में ही अभी आगे पढ़ रहे हैं, विषमांगी उत्प्रेरण को बाद में पढ़ेंगे।
इसके बाद दोस्तों हम पढ़ते हैं समांगी उत्प्रेरण की क्रियाविधि, इंपॉर्टेंट टॉपिक, समांगी उत्प्रेरण की क्रियाविधि, जिसे माध्यमिक यौगिक सिद्धांत भी कहते हैं, intermediate compound theory. समांगी उत्प्रेरण की क्रियाविधि जिसे किस नाम से भी जानते हैं, माध्यमिक यौगिक सिद्धांत। इस थ्योरी को ढंग से पूछो, पेपर में पूछी, इस ढंग से समझो, पेपर में ये आपसे पूछी जा सकती है। तो समांगी उत्प्रेरण की क्रियाविधि क्या है? तो इस क्रियाविधि के अनुसार या माध्यमिक यौगिक सिद्धांत के अनुसार ये ये क्रियाविधि क्या कहती है, मैं लिखता हूं और समझाता हूं आपको। इस क्रियाविधि के अनुसार इस क्रियाविधि के अनुसार उत्प्रेरक सर्वप्रथम किसी एक क्रियाकारक के साथ किसी एक क्रियाकारक के साथ अभिक्रिया द्वारा माध्यमिक यौगिक बनाता है, माध्यमिक यौगिक बनाता है। समझ आऊंगा अभी अभी एक बार देख लो, ठीक है। बाद में यह माध्यमिक यौगिक बाद में यह माध्यमिक यौगिक माध्यमिक यौगिक को हम मध्यवर्ती भी कह सकते हैं। बाद में यह माध्यमिक यौगिक या मध्यवर्ती दूसरे क्रियाकारक के साथ दूसरे क्रियाकारक के साथ अभिक्रिया द्वारा अभिक्रिया द्वारा उत्पाद बना लेता है, ठीक है। वह उत्प्रेरक शेष रह जाता है। तो इतनी सी है, पर यह समझनी है हमें, मतलब माध्यमिक यौगिक सिद्धांत इतना सा है।
यह सिद्धांत क्या कहता है, या इस क्रियाविधि के अनुसार उत्प्रेरक सर्वप्रथम किसी एक क्रियाकारक के साथ अभिक्रिया द्वारा माध्यमिक यौगिक बनाता है, फिर यह माध्यमिक यौगिक दूसरे क्रियाकारक के साथ अभिक्रिया कर उत्पाद बना लेता है। दोबारा सुनो मैंने क्या कहा कि जो उत्प्रेरक है वो किसी एक क्रियाकारक के साथ अभिक्रिया द्वारा माध्यमिक यौगिक बनाता है, फिर यह माध्यमिक यौगिक बाद में दूसरे क्रियाकारक के साथ अभिक्रिया कर उत्पाद बना लेता है। मेरी बात को समझना। मान लो ये अभिक्रिया है A plus B से बन रहा है C, A liquid है, A और B से अभिक्रिया से बन रहा है मान लो ए बी, ये लिक्विड है और ये भी लिक्विड है, क्रियाकारक और उत्पाद तीनों द्रव हैं। ये अभिक्रिया है तुम्हारे सामने, अब समझो इसको, ठीक है। उत्प्रेरक है नहीं तो ये बिना उत्प्रेरक के चल रही है। अब मैं इसमें क्या कर रहा हूं, उत्प्रेरक मिला रहा हूं ई, ई उत्प्रेरक मिलाने पर, ठीक है। उत्प्रेरक भी लिक्विड है क्योंकि समांगी उत्प्रेरण पढ़ रहे हो, क्रियाकारक उत्पाद उत्प्रेरक तीनों ही क्या होंगे, एक ही भौतिक अवस्था में होंगे। अब ये अभिक्रिया थी बिना उत्प्रेरक के, अब मैंने इसमें उत्प्रेरक ई मिला दिया, तो अब उत्प्रेरक मिलाते ही क्या होगा, अब उत्प्रेरक मिलाते ही तुम्हारा ये सिद्धांत चालू हो जाएगा। मैंने कहा कि उत्प्रेरक सर्वप्रथम एक क्रियाकारक से क्रिया करता है, तो स्टेप फर्स्ट, प्रथम पद, उत्प्रेरक सर्वप्रथम एक क्रियाकारक से क्रिया करेगा। मान लो वो किससे क्रिया कर रहा है, ए से, और माध्यमिक यौगिक बना लेगा। ए से क्रिया करके ए ही बना लिया, और ये कौन है, माध्यमिक यौगिक, या इसको कह लेते हैं मध्यवर्ती। तो मैंने यही तो कहा कि उत्प्रेरक सर्वप्रथम, जैसे आपने उत्प्रेरक मिलाया, उत्प्रेरक सर्वप्रथम एक क्रियाकारक से क्रिया करके माध्यमिक यौगिक बना लेगा ए ई। फिर स्टेप सेकंड आएगा, बाद में क्या होगा, जो माध्यमिक यौगिक है वो दूसरे क्रियाकारक से क्रिया करेगा। दूसरा क्रियाकारक कौन है, बी, और बन जाएगा ए बी। ये बन गया आपका उत्पाद, और ई उत्प्रेरक सी एस रह जाएगा। उत्प्रेरक अंत में अपरिवर्तित रूप से सी एस रह जाता है ना, बच गया। तो एक तरह से माध्यमिक यौगिक सिद्धांत दो पदों में हुआ। उत्प्रेरक सर्वप्रथम एक क्रियाकारक से क्रिया करके माध्यमिक यौगिक बना रहा है, फिर वह माध्यमिक यौगिक दूसरे क्रियाकारक से क्रिया करके उत्पाद बना लेता है और उत्प्रेरक शेष रह जाता है। तो बड़ी सिंपल, नहीं आई समझ में, दो पदों में होएगी बड़े। अच्छा, इसमें दो एक दो काम की बात और बताता हूं। पहली काम की बात, अगर ये दोनों आपस में प्रत्यक्ष अभिक्रिया करते हैं, प्रत्यक्ष मतलब डायरेक्ट, बिना किसी उत्प्रेरक के, मतलब यदि क्रियाकारक आपस में प्रत्यक्ष अभिक्रिया करते हैं तो अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है।
है ना। पर जब उत्प्रेरक मिलाते हैं तो उत्प्रेरक फिर इनसे क्रिया करने लग जाता है, किससे? क्रियाकारकों से। देखो उत्प्रेरक ही तो क्रिया कर रहा है, तो उत्प्रेरक जब क्रियाकारकों से अभिक्रिया करता है तो कम ऊर्जा की आवश्यकता होती है। मतलब ये क्रियाकारक यदि आपस में प्रत्यक्ष अभिक्रिया करें तो अधिक ऊर्जा चाहिए होती है, पर उत्प्रेरक मिलाने पर कम ऊर्जा की आवश्यकता होती है। मतलब उत्प्रेरक जो होता है वो क्रियाकारकों से अभिक्रिया करता है तो कम ऊर्जा की आवश्यकता होती है। जब कम ऊर्जा की आवश्यकता होगी तो अभिक्रिया का वेग अधिक नहीं हो जाएगा क्या? एक मान लो इस अभिक्रिया ये डायरेक्ट चल रही है बिना उत्प्रेरक के, जब तो ये आपस में डायरेक्ट क्रिया कर रहे हैं तो उस समय ऊर्जा ज्यादा चाहिए। अब मैं उत्प्रेरक मिला दूं तो उत्प्रेरक फिर इनसे क्रिया करेगा क्रियाकारकों से, तो कम ऊर्जा की आवश्यकता होती है। और जब कम ऊर्जा की आवश्यकता चाहिए होगी, ऊर्जा कम चाहिएगी तो वेग कैसा हो जाएगा? ज्यादा हो जाएगा। तो इस तरह से उत्प्रेरक अभिक्रिया का वेग बढ़ा देता है। तो इस बात को भी मैं लिखना चाहूंगा स्टार लगा करके। क्या मैं इस बात को भी लिखता हूं कि क्रियाकारक यदि प्रत्यक्ष अभिक्रिया करते हैं, प्रत्यक्ष का मतलब डायरेक्ट, आपस में सीधे ही अभिक्रिया करते हैं, अभिक्रिया करते हैं तो अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है, अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है। क्लियर? परंतु यदि उत्प्रेरक क्रियाकारकों से क्रिया करता है, जैसे यहां हो रहा है, उत्प्रेरक क्रियाकारकों से क्रिया करता है करता है तो कम ऊर्जा की आवश्यकता होती है, कम ऊर्जा की आवश्यकता होती है। सही है। अतः उत्प्रेरक की उपस्थिति में अभिक्रिया का वेग बढ़ जाता है। अतः उत्प्रेरक की उपस्थिति में अभिक्रिया का वेग बढ़ जाता है। दोबारा समझा देता हूं, मैंने लास्ट में जो बात लिखी है। यदि ये अपन उत्प्रेरक काम में नहीं लेते और क्रियाकारक आपस में डायरेक्ट अभिक्रिया करते, प्रत्यक्ष अभिक्रिया करते तो अधिक ऊर्जा चाहिए। परंतु जब हम उत्प्रेरक मिलाते हैं तो उत्प्रेरक फिर क्रियाकारकों से अभिक्रिया करता है तो कम ऊर्जा की आवश्यकता होती है, तो अभिक्रिया का वेग बढ़ जाएगा जब कम ऊर्जा चाहिएगी तो। समझ रहे हो? ये किसके लिए बात चल रही है? समांगी उत्प्रेरण के लिए। तो आप समझ गए होंगे, एक बार और समझा देता हूं समांगी उत्प्रेरण की क्रियाविधि।
समांगी उत्प्रेरण की क्रियाविधि में क्या होता है, उत्प्रेरक सर्वप्रथम एक क्रियाकारक से क्रिया करके, क्रियाविधि यहीं से तो चालू है। उत्प्रेरक सर्वप्रथम एक क्रियाकारक से अभिक्रिया करके माध्यमिक यौगिक बनाता है, बाद में माध्यमिक यौगिक दूसरे क्रियाकारक से क्रिया करके उत्पाद बना लेता है, उत्प्रेरक शेष रह जाता है। तो इस तरह समझाया है। अगर आपके ये समझ में आ गया हो, पेपर में आए, अभी तो और भी है, अभी तो मैं एग्जाम्पल से समझाऊंगा इसको, माध्यमिक यौगिक सिद्धांत को, पर उससे पहले आप यहां तक इसे दोस्तों नोट कर लीजिए, फिर आगे समझते हैं हम। फटाफट नोट करो, पोज करके पोज करके। हाँ तो दोस्तों अब आगे देखते हैं, अब इसके एग्जाम्पल से समझते हैं। मतलब मैं कुछ एग्जाम्पल से समझाता हूं तुम्हें क्या, माध्यमिक यौगिक सिद्धांत, समांगी उत्प्रेरण की क्रियाविधि, कुछ एग्जाम्पल से समझाता हूं। देखो इधर सामने एग्जाम्पल से समझो। एग्जाम्पल नंबर एक, पहला एग्जाम्पल जिसका नाम है सीसा कक्ष विधि, lead chamber process. Lead chamber, lead मतलब सीसा, चैम्बर मतलब कक्ष, विधि मतलब प्रोसेस, सीसा कक्ष विधि। वो विधि है क्या, ये है S O two plus half O two. ये तो अभिक्रिया लिख रहा हूं मैं, दोनों आपस में क्रिया करते हैं, दोनों गैस हैं और दोनों क्रिया करके एस ओ थ्री गैस बनाते हैं। यहां पर एन ओ गैस जो है, नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड, ये गैस उत्प्रेरक का काम करती है। हम यहां पर पी टी भी ले सकते थे, पर पी टी अगर लेते तो ये फिर समांगी उत्प्रेरण का उदाहरण नहीं रहता। ये अभिक्रिया जो लिख रही है ये विषमांगी उत्प्रेरण की है, सॉरी ये अभिक्रिया जो लिख रही है ये समांगी उत्प्रेरण की है। क्रियाकारक, उत्पाद, उत्प्रेरक तीनों की भौतिक अवस्था समान है। अब मुझे इसकी क्रियाविधि लिखनी है, तो बेटा मेरे दिमाग में तुरंत आया ये तो यार समांगी उत्प्रेरण का एग्जाम्पल है, तो इसकी क्रियाविधि लिखेंगे तो दो पदों में होगी। समझ गए मेरी बात? क्रियाविधि लिख रहा हूं मैं अब। फर्स्ट स्टेप, पहले स्टेप में क्या होगा, पहले स्टेप में जो उत्प्रेरक है, दिख रहा है, वो किसी एक क्रियाकारक से क्रिया करेगा। ये उत्प्रेरक हो गया आपके पास एन ओ, वो किसी एक एक क्रियाकारक से, एक क्रियाकारक कौन सा है, ओ टू, इससे क्रिया करेगा। क्या बन जाएगा, N O plus half O two N O two. ये क्यों बना, माध्यमिक यौगिक बन गया। ऐसे ही समझाया ना मैंने कि उत्प्रेरक पहले किसी एक क्रियाकारक से क्रिया करके माध्यमिक यौगिक बना लेता है। फिर दूसरे पद में क्या होगा, जो माध्यमिक यौगिक है एन ओ टू, वो दूसरे क्रियाकारक से क्रिया करेगा, दूसरा क्रियाकारक एस ओ टू ही तो है, और उत्पाद बन जाएगा S O three एक ओ जुड़ गया और क्या बच जाएगा वापस एन ओ, मतलब उत्पाद भी बन गया और तुम्हारा उत्प्रेरक शेष रह जाएगा। नहीं आई अब भी समझ में? तो समांगी उत्प्रेरण की क्रिया भी दो पदों में होती है ना। पहले उत्प्रेरक क्या करता है, किसी एक क्रियाकारक से क्रिया करता है, दिख रहा होगा, माध्यमिक यौगिक बना लेता है। फिर माध्यमिक यौगिक दूसरे क्रियाकारक से क्रिया करके मध्यवर्ती बना लेता है, वो सॉरी माध्यमिक यौगिक दूसरे क्रियाकारक से क्रिया करके उत्पाद बना लेता है और उत्प्रेरक शेष रह जाता है। नहीं आया, अभी भी नहीं आया। एक एग्जाम्पल और, और एग्जाम्पल में डायरेक्ट अभिक्रिया लिख रहा हूं। अभिक्रिया ये रही, देखना, C two H five O H ethyl alcohol plus C two H five O H, दो एथिल अल्कोहल के अणु हैं, ये एथिल अल्कोहल है। C H three O H होता है मेथिल अल्कोहल, ये है एथिल अल्कोहल। ये आपस में क्रिया कर रहे हैं। उत्प्रेरक है H two S O four और H two S O four आपको पता है लिक्विड होता है, ये दोनों भी लिक्विड है। उत्पाद क्या बनता है, यहां से O H निकाल दो और यहां से H निकाल दो, उत्पाद बनता है जल H two O, और एक ये बनता है C two H five O C two H five, क्योंकि H two निकल गया ना, मतलब दूसरा उत्पाद ये बनता है C two H five O C two H five. इसको बोलते हैं डाई एथिल ईथर। ये एक ईथर है, ईथर ईथर में ईथर उन कार्बनिक यौगिकों को बोलते हैं जिनमें बीच में ऑक्सीजन हो और ऑक्सीजन दोनों तरफ से कार्बन से जुड़ रही हो। तो जब एथिल अल्कोहल आपस में क्रिया करते हैं अम्ल H two S O four की उपस्थिति में, तो ethyl alcohol, di ethyl ether और जल बनता है। देखो ये दोनों लिक्विड हैं, ये लिक्विड है, ये दोनों भी लिक्विड ही हैं। तो ये समांगी उत्प्रेरण का उदाहरण है। अब इसकी क्रियाविधि लिखनी है तो आपको पता ही है दो पदों में होगी। क्रियाविधि लिख रहा हूं मैं, समझ गए। तो सबसे पहले आएगा स्टेप फर्स्ट, पहला पद। पहले पद में क्या होगा आपको पता ही है, जो क्रिया जो उत्प्रेरक है वो किसी एक क्रियाकारक से क्रिया करेगा, दोनों एक जैसे है ना, तो किसी एक से क्रिया करा दो। C two H five O H ये लिख दिया, ए रे ऐसे लिख दो, ऐसे लिख दो, एक ही बात है, plus H two S O four. तो देखो इसमें से H निकलेगा, इसमें से O H निकलेगा, जल निकल जाएगा, तो क्या बचेगा, C two H five H S O four ये बचेगा, नहीं बचेगा। प्लस कौन निकल गया, एच टू ओ, जल निकल गया। ये बन गया तुम्हारा माध्यमिक यौगिक। शॉर्ट में लिख देता हूं, समझ जाना। ये तो उत्पाद है एच टू ओ, माध्यमिक यौगिक बन गया। अब दूसरे पद में क्या हुआ, स्टेप सेकंड, और ये माध्यमिक यौगिक जो बना है कौन सा, C two H five H S O four वो दूसरे क्रियाकारक अणु से क्रिया करेगा। दूसरा क्रियाकारक अणु भी कौन सा है, यही तो है, ऐसा ही तो है। और इससे फिर ये क्रिया करेगा जो माध्यमिक यौगिक बना है C two H five H S O four, तो इसमें से एच एस ओ फोर और यहां से H, वापस उत्प्रेरक बन जाएगा और ये आपको मिल जाएगा आपका उत्पाद C two H five O C two H five, C two H five O C two H five, ये उत्पाद बन गया और ये H two S O four ये उत्प्रेरक बन गया, ये उत्प्रेरक बन गया और ये उत्पाद बन गया। देखो उसी तरह से तो हुई है सेम डिटो, ये दोनों क्रियाकारक थे, ये उत्प्रेरक था और ये उत्पाद था। तो सर्वप्रथम क्या हुआ, उत्प्रेरक ने किसी एक क्रियाकारक से क्रिया करी, ये उत्प्रेरक और ये क्रियाकारक, एच टू ओ निकल गया और ये बच गया C two H five H S O four माध्यमिक यौगिक। फिर ये माध्यमिक यौगिक दूसरे क्रियाकारक से क्रिया कर रहा है, तो इसमें से वापस H two S O four निकल जाएगा और ये बच जाएगा डाइएथिल ईथर। तो वो उसी तरह से हुई है, उत्प्रेरक ने पहले किसी एक क्रियाकारक से क्रिया करी है, माध्यमिक यौगिक बनाया है, फिर माध्यमिक यौगिक ने दूसरे क्रियाकारक से क्रिया की है, इस तरह से ये हो गई। तो मैंने आपको दो एग्जाम्पल दिए दोस्तों, इनको समझो, पेपर में आए तो आप इसको पूरा लिखो। पेपर में आए समांगी उत्प्रेरण की क्रिया विधि, दोस्तों पूरे को लिखो बिना कंजूसी किए, समझ गए। तो अब इसको एक काम करो, पहले पोज करके इस वीडियो को पहले इसको नोट करो जो आपके ब्लैक बोर्ड पर लिखा हुआ है, वीडियो को पोज करो फटाफट और नोट करो। ठीक है दोस्तों, हमने पहले पढ़ा समांगी, देखो एक बार मैं रिवाइज करा देता हूं क्या पढ़ा। सबसे पहले मैंने कहा कि उत्प्रेरण दो प्रकार का होता है, एक समांगी और विषमांगी। समांगी उत्प्रेरण में क्या होता है दोस्तों, आपको बताया था। इस उत्प्रेरण में क्रियाकारक, उत्पाद और उत्प्रेरक तीनों की भौतिक अवस्था क्या होती है, समान होती है। फिर समांगी उत्प्रेरण की क्रियाविधि उदाहरण भी दिए थे मैंने दो, एक मेथिल एसीटेट का जल अपघटन और एक शर्करा का जल अपघटन। फिर समांगी उत्प्रेरण की क्रियाविधि जिसको किस नाम से भी जानते हैं, माध्यमिक यौगिक सिद्धांत, उसको पढ़ाया कंप्लीट। ये सिद्धांत क्या कहता है, सिंपल सी बात, उत्प्रेरक पहले एक क्रियाकारक से क्रिया करके माध्यमिक यौगिक बनाता है, फिर माध्यमिक यौगिक दूसरे क्रियाकारक से क्रिया करके उत्पाद बना लेता है, वह उत्प्रेरक शेष रह जाता है। इसकी क्रियाविधि को कंप्लीट अपने डिटेल में समझा विद एग्जाम्पल, पेपर में आ जाए तो इसी तरह से आपको लिखनी है। अब दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, वहां पर हम विषमांगी उत्प्रेरण को पढ़ेंगे। ठीक है, तो ये तो समांगी उत्प्रेरण पढ़ा है, उसमें पढ़ेंगे हम विषमांगी उत्प्रेरण। ठीक है, गुड मॉर्निंग। वीडियो पसंद आए तो लाइक और कमेंट जरूर कर देना।